Hello guys, welcome to IFAS। तो आज के सेशन में हम लोग जानने वाले हैं कि CUET 23 का जो एग्जाम होगा उसमें एग्जाम का पैटर्न कैसा होगा, या मतलब हम कह सकते हैं दूसरे तरीके से कि आपके एग्जाम में कितने सेक्शन होंगे, किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आज के सेशन में हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर एग्जाम पैटर्न के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि क्वेश्चन पेपर आपका जो एक पेपर कोड है, यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को ध्यान में रखना है कि आपका एग्जाम का जो पेपर कोड होगा, मैथमेटिक्स अगर आपका सब्जेक्ट है तो आपका पेपर कोड है क्यू पी ट्वेंटी सेवन। तो ये वाला पेपर कोड जो आपको देख रहे हैं इसके अंदर आपको जाकर एग्जाम देना होगा। और यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं कि इसके पैटर्न के बारे में। तो यहाँ पर आ जाइए देखते हैं। तो इस एग्जाम को दो पार्ट में डिवाइड किया गया। अगर आप पेपर देखोगे पार्ट ए पार्ट बी, तो पार्ट ए की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर इंग्लिश जनरल नॉलेज और न्यूमेरिकल एबिलिटी वाले थोड़ा एप्टीट्यूड टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और पार्ट बी से आपके सब्जेक्ट के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि पार्ट ए से कितने क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। पार्ट ए से टोटल 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे एंड पार्ट बी से 75 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पार्ट बी टोटली आपका क्या होगा, मैथमेटिक्स से पूछा जाएगा। ये थोड़ा जनरल नॉलेज इंग्लिश होगा, एप्टीट्यूड टाइप का पार्ट ई होगा। I think ये चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो एग्जाम है ना, हर एक क्वेश्चन अगर आप लोग देखोगे 4 मार्क के लिए होगा। अगर आप किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हो, करेक्ट सॉल्व करते हो तो आपको 4 मार्क दिया जाएगा। और यहाँ पर एक बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है कि नेगेटिव मार्किंग भी है। अगर किसी क्वेश्चन को आप लोग गलत करते हो ना तो 1 मार्क आपके डिडक्ट कर लिए जाएंगे। मतलब आप लोगों को अगर आप लोग क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने जा रहे हो, एग्जाम में जा रहे हो, तो उस वक्त थोड़ा सा आपको सावधानीपूर्वक क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा कि ताकि गलत ना हो, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी है। तो ये था CUET 2023 के लिए मैथमेटिक्स का एग्जाम पैटर्न। अगर कुछ भी आपको डाउट है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करके भी पूछ सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। So thank you so much.